नमस्कार, नॉकिंग न्यूज़ डॉट कॉम में आपका स्वागत है। मैं हूं गिरिजेश वशिष्ठ। बिहार में जो कुछ हो रहा है उस पर बहुत सारी सामग्री आ रही है और मैं कोशिश करता हूं कि मैं भेड़ चाल में शामिल ना हूं। जब बहुत सारे लोग उस पर कुछ कर रहे हैं तो मैं उस पर ना जाऊं, क्योंकि बहुत सारी जानकारी आ रही है और उस पूरी जानकारी के बीच में जो एक बहुत ज़्यादा खचर पचर जिसको कहते हैं ना, हो जाती है। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कहीं पे भी नहीं दिख रही हैं। तो जब कहीं पर भी नहीं दिख रही हैं और अपने पास जानकारी है तो आप लोगों को भी पता होना चाहिए, हमारे केएन परिवार को भी पता होना चाहिए। तो आपके दिमाग में ये आया कि ये पूरा का पूरा ये हो रहा है, इतना जो रायता फैला हुआ है बिहार में, ये क्यों फैला हुआ है, क्या वजह है, क्यों नीतीश कुमार, क्यों बीजेपी और क्यों बाकी लोग बौरा रहे हैं? सब कुछ अच्छा भला चल रहा था। तो इसको समझने के लिए आपको पहले उस लाइन को समझना पड़ेगा जो मैंने कहा था कि 400, अब की बार 400 पार कहने वाले 275 के लिए भी परेशान हैं। और जब आप इसको समझेंगे तो आपको ये कहना, आप, आपके मन में सवाल आएगा कि भाई आप कैसे कह रहे हैं 275 के लिए भी परेशान हैं। उसकी वजह एक इंटरनल सर्वे भारतीय जनता पार्टी का, और ये सर्वे उस समय किया गया जबकि पूरे देश में राम मंदिर का एक उफान था और मोदी जी अपना जो उनका अनुष्ठान था उस पर जा चुके थे। जगह जगह, गली गली, घर घर पीले चावल बंट रहे थे। तो उस दौर में जब सर्वे किया गया तो पता चला कि सीटें तो बहुत कम हो रही हैं। मैंने आपको बताया कि कितने राज्य हैं जहां पर, मैं पहले अपने वीडियोस में बता चुका हूं, बार-बार एक ही बात कहना, ये मान जो लोग देख चुके हैं वीडियो उनके साथ अन्याय हो जाता है कि ज़्यादातर राज्यों में जो हिंदी बेल्ट के राज्य हैं, बीजेपी के पास 100 में से 100 सीटें हैं। और बिहार एक ऐसा राज्य था जहां पर ये ज़मीन खिसकने वाली थी। जो पार्टी के नतीजे आए उसके हिसाब से पार्टी पिछले चुनाव के मुकाबले बिहार में बेहतर करने वाली थी, लेकिन वो इतना बेहतर नहीं था। जो लोकसभा चुनाव के बाद में जब अभी विधानसभा चुनाव हुए हैं तो जेडीयू सबसे बड़ी पार्टी बन के आ गई निकल के, बिहार में सबसे ज़्यादा वोट लालू यादव को मिल गए। तो एक तो ये चिंता थी। दूसरा, जो 17 सीटें बीजेपी को मिली थी पिछली बार बिहार में, 16 सीटें जेडीयू को, तो जेडीयू मतलब नीतीश को। तो इस तरह से इन्होंने सात छोड़ के बिहार की 40 में से 33 सीटें इन दोनों ही पार्टियों ने रखी थी। और तीसरा इनका पार्टनर था, पार्टनर था लोक जनशक्ति पार्टी पासवान वाली, जिसके पास छह सीटें थीं। यानी 40 में से उनतालीस सीटों का मालिक बीजेपी का गठबंधन था एनडीए बिहार में। कांग्रेस के पास एक सीट थी और आरजेडी यानी लालू यादव की पार्टी के पास 19 के चुनाव में एक भी सीट नहीं थी। इस बार का सर्वे कह रहा था कि बीजेपी अगर इन लोगों से अलग होकर लड़ती है तो उसके पास जो 17 सीट थी वो 15 से 18 के बीच में हो सकती थी। यानी नीतीश उस गठबंधन के कारण अपनी जो 16 सीटें थी उनको बचाने में हो जाते कामयाब। तो ये जो गणित था, इस गणित के आधार पर बीजेपी को डर लग रहा था। देखिए, अब की बार 400 बार का बहुत गाना होता है, मैं पहले आपको कैलकुलेशन बता चुका हूं कि कैसे कैसे बीजेपी की सीटें सब जगह से कम हो रही हैं और जिस राज्य में सबसे ज़्यादा झटका लगने वाला था उसमें से एक बिहार था और बिहार में नीतीश कुमार को साथ रखना बहुत ज़रूरी था। बावजूद इसके कि नीतीश कुमार और अमित शाह खुल्लम खुल्ला एक दूसरे के खिलाफ तमाम बयान दे चुके थे, इस सर्वे ने मजबूर किया बीजेपी को कि वो फिर से नीतीश कुमार को मनाए और कम से कम लोकसभा चुनाव तक तो अपने साथ ले आए। नीतीश कुमार को मनाने के लिए चौबे जी को भेजा गया और चौबे जी ने जाके नीतीश कुमार को अपनी तरह से मैनेज किया और मैनेज करने के पीछे नीतीश को कई संदेश भी दिए गए जो कारण बताए जा रहे हैं। ये तो हुआ बीजेपी जो चाहती थी, नीतीश इधर क्यों आ रहे हैं, उसके पीछे जो कारण बताए गए उसमें एक खबर जो जिसकी पुष्टि नहीं की जा सकती, लेकिन अंदर खाने ये खबर बिहार से बहुत ज़्यादा आ रही है, वो ये आ रही है कि पिछले कुछ समय से नीतीश कुमार थोड़े बहके हुए से लग रहे हैं। एक पत्रकार मित्र ने कहीं एक जगह मिले थे तो उन्होंने टिप्पणी की कि दक्षिण भारत के एक राज्य में नीतीश का इलाज भी चल रहा है। तो नीतीश कुछ कुछ ऐसी हरकतें कर देते हैं, ऐसी बातें कर देते हैं जो उनको नहीं करनी चाहिए, और कुछ उनमें से ऐसी चीज़ें हैं जिनको एक ताकत के रूप में बीजेपी ने इस्तेमाल किया, जिनके बेसिस पर उनको एक्सप्लॉइट किया गया या उनको ये बताया गया कि देखो फंसने वाले हो, तुम्हारे बारे में ये आ गया वो आ गया वगैरह वगैरह। इसमें से कुछ चीज़ें वीडियो फॉर्म में भी हैं।
और, और भी कुछ चीज़ें हैं। इसके साथ साथ भारतीय जनता पार्टी की तरफ से नीतीश को संदेश दिया गया और उन तक एक खबर पहुंचाई गई कि नीतीश की पार्टी टूटने वाली है और उसको तोड़ने वाली है भारतीय जनता पार्टी और बिहार में सरकार बना लेगी वो। ये संदेश पहुंचा नीतीश के पास और अंदर से नीतीश के अपने स्रोतों ने भी बताया कि कुछ उनके अपने करीब करीब मेंबर हैं जो बीजेपी के संपर्क में हैं। फिर बीजेपी को एक खतरा और लगा कि नीतीश का प्रभाव थोड़ा सा केवल बिहार में नहीं है, आसपास के राज्यों में भी है। अगर आप बिहार का इक्वेशन देखें तो आरजेडी के पास में करीब 15.36% वोट था और 15.36% वोट के बावजूद आरजेडी के पास बिहार में एक भी सीट नहीं थी लोकसभा में। सात दशमलव सात परसेंट, सात दशमलव आठ छः परसेंट, सात दशमलव छियासी परसेंट वोट शेयर के साथ रामविलास पासवान की पार्टी के पास 6 सीटें थीं। 7.7% के साथ कांग्रेस पार्टी के पास एक सीट थी। आप सोचिए, और इनसे दोगुना जिसके पास वोट शेयर था उसके पास एक भी सीट नहीं थी। तो ये जो पूरा का पूरा परिदृश्य था, इसका एक मतलब ये निकाला गया कि अगर थोड़ा बहुत भी धक्का लगाया गया और ये हालात बने तो बिहार में पार्टी लड़खड़ा सकती है। सीन ये है, मैंने अभी दूसरे चैनल पे वीडियो में बताया है कि राम मंदिर का मसला जैसा माना जा रहा था वैसा नहीं बना और वो अभी से ढलना शुरू हो गया है और अप्रैल आते आते तो ये मसला बहुत नॉर्मल उस तरह का हो जाएगा, तो इसको बहुत ज़्यादा वोट पे असर पड़ेगा इसकी उम्मीद नहीं की जा सकती। तो अब, अब बचा क्या? तो अब मसला ये बचा कि नीतीश कुमार को साथ में लेकर आओ और एक जो नीतीश कुमार जाति जनगणना का इशू लेके आए थे, मैंने आपको बताया था कि अगर नीतीश को बीजेपी लेके आएगी तो उसको जाति जनगणना भी तो करनी पड़ेगी, वरना नीतीश किस मुंह से वहां पर जाएंगे। तो इसका तोड़ नीतीश और बीजेपी ने बैठकर यह निकाला कि हम जो अति पिछड़ा है उसकी पॉलिटिक्स करेंगे। अति पिछड़ा की पॉलिटिक्स करने के लिए रोहिणी कमीशन की रिपोर्ट की बात हुई। रोहिणी कमीशन की रिपोर्ट क्या है? रोहिणी कमीशन की जो रिपोर्ट आई थी वो कहती थी कि सत्तानवे, नाइन्टी सेवन परसेंट जो नौकरियां हैं और 25% शिक्षण संस्थानों में दाखिले पिछड़ों के अपर कास्ट को मिलते हैं, जैसे कि यादव हैं, और बाकी को नहीं मिलते हैं। तो बीजेपी की स्ट्रेटजी क्या है? पिछड़ों को बांट दो आपस में दो हिस्सों में, अगड़ों को बांट दो, मुसलमानों को बांट दो, तो वो उसके अंदर भी एक सोशल इंजीनियरिंग करते हैं। तो अगर ये कहा जाएगा कि 97% नौकरियां, ये रोहिणी कमीशन ने एक सर्वे कराया था, अगर अगड़ों को मिल रही हैं तो अति पिछड़ा जो है उसके साथ अन्याय हो रहा है। इसके साथ साथ 2600 ओबीसी जातियों में से कुछ को ही हकदार हक मिल पा रहा है ओबीसी का, बाकी लोग बैठे रह जा रहे हैं। और उसने ये भी कहा कि कुछ जातियां ऐसी हैं जो केवल दो ढाई परसेंट के आसपास ही अपना उनका रिप्रेजेंटेशन है। तो ये सारी चीज़ें जब पता चलती हैं तो बीजेपी को ये एक अच्छा हथियार लगा रोहिणी कमीशन। उस हथियार को उन्होंने ऐसे माना जैसे उत्तर प्रदेश में यादव बनाम अन्य पिछड़ा एक इन्होंने नैरेटिव दिया और ये बताने की कोशिश की कि जो यादव हैं वो ही सारी अपॉर्चुनिटी ले जा रहे हैं, वही ऐश कर रहे हैं, वही लाल बत्ती, वही कमांडो, और आम आदमी को कुछ नहीं मिल रहा है। तो नीतीश कुमार जो जाति जनगणना का जब आंकड़ा लेकर आए तो पता चला कि यादवों का प्रतिशत भी बहुत ज़्यादा है। अगर मान लीजिए कि पिछड़े हैं सौ और उसमें अगर पचानवे परसेंट यादव हैं या चालीस परसेंट यादव हैं, मुझे आंकड़ा याद नहीं है इस समय, तो उतनी ज़्यादा सीटें भी उनको मिलेंगी। तो ये बात जाति जनगणना से पहले छिपी हुई थी। बहरहाल रोहिणी कमीशन और कर्पूरी ठाकुर, कर्पूरी ठाकुर भी अति पिछड़ा के समर्थक थे। तो साहब कर्पूरी ठाकुर और रोहिणी कमीशन मिला के बीजेपी एक चाल चल रही है। और उसके साथ साथ वो जाति जनगणना पे भी मोदी जी ने एक जवाब दिया। उन्होंने ये कहा कि साहब जाति जनगणना करोगे तो इससे हिंदुओं की संख्या बहुत ज़्यादा है, तो आप मुसलमानों की अपॉर्चुनिटी भी छीन लोगे। हालांकि जाति जनगणना में मुसलमानों का भी कितना रिप्रेजेंटेशन है ये सब भी उसके अंदर है, वहाँ पे पछड़ों के पास क्या है, अगड़ों के पास क्या है, सब कुछ है। खैर, तो ये जो है ये कार्ड अब लालू यादव के खिलाफ ये इस्तेमाल करेंगे बिहार में। दोनों लोग साथ में आ जाएंगे। नीतीश बच गए क्योंकि कुछ कागजात को लेकर भी और कुछ अन्य ऑडियो विजुअल टाइप की चीज़ें उनके बारे में कहा जा रहा है इनके पास में है। इन्होंने उसके दाम पर उसी तरह से लालू यादव को अब एक दिल्ली की अदालत से समन इशू हो गया है और उनको लैंड फॉर जॉब वाले मामले में पेश होने को कहा गया है। पेश होने को कहा जाएगा, अदालत में कार्रवाई होगी, वहां से खबरें निकलेंगी जैसा कि ज्ञानवापी में निकली थी। तो आपके दिमाग में एक चीज़ नहीं आ रही है कि बीजेपी को इतना सब करने की ज़रूरत क्यों पड़ रही है? बीजेपी को इतना सब करने की ज़रूरत इसलिए पड़ रही है कि उसने जो कुछ अभी तक किए थे, मास्टर स्ट्रोक खेले थे, उन सब के बावजूद वो अभी पूर्ण बहुमत अकेले की दम पर सरकार बनाने की हालत में आ नहीं पा रही है। इसीलिए वो गुजरात में तोड़फोड़ कर रही है, दिल्ली में तोड़फोड़ की बातें हो रही हैं, कर्नाटक में तोड़फोड़ की उसने, जगदीश शेट्टर को ले आई वापस। तो पूरे देश में उस तरह की सोशल इंजीनियरिंग में लगी है कि जो जैसे भी आ सकता है। अब बुद्धि की बलिहारी सोचिए, जिस ईडी से डर के ये लोग दूसरा गठबंधन बना रहे थे, उससे डर के ये बीजेपी के खेमे में जा रहे हैं और फिर बीजेपी की सरकार बनेगी तो ये चरणों में पड़े पड़े ही जिएंगे। मायावती वाली हालत हो जाएगी, जो मायावती के बारे में कह रहे हैं लोग।
तो अब मसला यह है कि काट क्या है। अब अगर ये जाएंगे वहां पे और रोहिणी कमीशन की रिपोर्ट आ जाएगी, दूसरी चीज़ें आ जाएगी, तो मसला क्या है कि अति पिछड़ों को फिर ये कैसे काउंटर करेंगे। तो मैं आपको कुछ डाटा देता हूं, कुछ आंकड़े हैं मेरे पास। पहली बार अति पिछड़ों को आरक्षण देने वाले थे कर्पूरी ठाकुर। 1978 में उन्होंने ये शुरुआत की और शेड्यूल कास्ट के लिए 8% और ओबीसी के लिए 12% आरक्षण लागू किया, 12%। लालू यादव ने 90 में आए और इसको बढ़ा के 14% कर दिया। इसके बाद राबड़ी देवी ने 2000 में इसे 18% कर दिया। यानी जिन कर्पूरी ठाकुर के नाम पे आप इतना पूरा कर रहे हैं, उन्होंने 8 ही परसेंट आरक्षण दिया था पिछड़ों को, और लालू यादव ने उसको 18% कर दिया है अलग-अलग समय पे। और जब बीजेपी और नीतीश वगैरह ने, इन्होंने नहीं दिया पिछड़ों को आरक्षण। ये पॉइंट ऐसा है जिसको आरजेडी अपनी तरफ से उठा सकती है। तो एक कहानी कौन सी हुई? एक तरफा कहानी हुई कि बीजेपी किस तरह से नीतीश कुमार को अपने क्लच में ले रही है और नीतीश कुमार कैसे बीजेपी की तरफ जा रहे हैं खुशी-खुशी। और नीतीश के जाने की एक और स्टोरी भी है। अभी हाल में खबर आई थी कि लल्लन सिंह जो ज-, जो अध्यक्ष है नीतीश की पार्टी के, वो कुछ लोगों के साथ मिलकर आरजेडी में जाने वाले हैं और आरजेडी के साथ जाकर वो सरकार बनाने वाले हैं। तेजस्वी यादव की नीतीश कुमार को आउट कर दिया जाएगा। उस खबर के आने के बाद एक दिन के लिए, कुछ दो तीन दिन के लिए ललन सिंह को, जो जेडीयू अध्यक्ष हैं, नीतीश कुमार ने हटा भी दिया था और उसके बाद उन्होंने अगले ही दिन उनको वापस अध्यक्ष बना दिया। तो इसके पीछे दो विचार आ रहे थे। एक विचार यह आ रहा था कि लालू यादव को टारगेट करने के लिए, बदनाम करने के लिए कि वो नीतीश की पार्टी में तोड़फोड़ कर रहे हैं, ललन सिंह को हटाया गया। लेकिन ललन सिंह का जो जवाब आया उसके बाद से नीतीश कुमार ने भी कुछ नहीं बोला, सब लोग चुपचाप बैठे हुए हैं और ललन सिंह को वापस बहाल कर दिया गया। इसका मतलब वहां पे बगावत नहीं थी। तो ये भी एक फैक्टर सामने आया जिसके कारण नीतीश के अलग होने की संभावना दिखाई जा रही है। और भी चीज़ें हैं, जैसे कि इंडिया गठबंधन में लोगों को ये अंदाज़ा लग गया था कि नीतीश जो हैं वो एक गेम खेल रहे हैं और वो गेम ये है कि किसी तरह से इस गठबंधन को तोड़ना है। बीजेपी ने नीतीश को प्लांट किया और उन्होंने जानबूझ के गठबंधन तोड़ने का ये खेल खेला। जैसे जैसे चुनाव नज़दीक आते जाएंगे, बी टीम वाले सारे के सारे गठबंधन छोड़ के भागते जाएंगे।
और नीतीश उसमें सबसे आगे थे, इसलिए ये एक साजिश थी इस इंडिया गठबंधन को बनाना है और उसको तोड़ना है। ये एक, ये भी एक विचार था, इसलिए नीतीश ने ऐसा किया। अब इसका जवाब मैंने जैसे बताया कि एक जवाब तो ये है कि भाई सबसे ज़्यादा आठ परसेंट मिलता है, तुमको अठारह परसेंट दे दिया हमने, अब भी जननायक कर्पूरी ठाकुर के नाम पे उधर जाना है तो चले जाओ। और आज की जनरेशन, जब अडवाणी, अटल बिहारी वाजपेयी और इंदिरा गांधी का ज़माना भूली हुई जनरेशन है, तो कर्पूरी ठाकुर उनको कहाँ याद रहने वाले हैं। जो यूपीएससी वगैरह के लिए याद करते हैं उनकी बात अलग है। बहरहाल ये पक्का मान के चलिए कि चौबे जी जो है ना, अश्विनी चौबे, उन्होंने नीतीश को किसी ना किसी तरह से पूरा निगोशिएशन को अंजाम दिया है, जो कैरेक्टर है मुख्य रूप से, और जो सबसे ज़्यादा बढ़ चढ़ कर अमित शाह बोल रहे थे सार्वजनिक तौर पे ऐलानिया, वही नीतीश के साथ मुख्य रूप से निगोशिएशंस को फाइनलाइज कर रहे हैं। और पूरी तस्वीर बहुत उलझी हुई है, कोई किसी से कम नहीं है। और इस पूरे खेल में अब तो अलग-अलग दिमाग, अलग-अलग पार्टियां भी कूद पड़ी हैं। तो देखते जाइए कितना रोचक ये चीज़ें हो सकती हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नमस्कार, जय हिंद।